आईपेल में दूम मचाने आ रहे है रिशब पंथ पिछले साल दिसंबर में भयानक कार दुरगटना के शिकार हुए रिशब पंथ क्रिकेट के मैदान से कुछ समय के लिए बाहर हो गए है 25 वर्षिय पंथ की कार दिल्ली देहरादून राजमार्क पर एक डिवाइडर से टकरा गई थी और उसमें आक लग गई थी हाला की पंथ तब तक कार से निकल चुके थे पंथ ने रिकवरी करना शुरू कर दिया है और हाल ही में उन्होंने फिर से चलने फिरने की एक विडियो शोशल मीडिया पर शेयर किया है आपको बता दे की रिशब पंथ देली केपिटल्स के कैप्टन है और अपनी विस्पोटक बल्ले बाजी के साथ साथ वो विकेट कीपिंग करने में भी माहिर है रिशब पंथ अपनी घातक बल्ले बाजी से दुश्मनों के होश उड़ा देते है वो पल भर में मैच को बदलने की शमता रखते है आपको बता दे की शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे एक प्रोमोशनल वीडियो में पंथ ने वापसी की बात कही है ये वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो गया है और फैन्स सोच में पढ़ गए की क्या पंथ आईपेल में खेलेगे पंथ इस वीडियो में कहते है अगर हर कोई खेल रहा है तो मैं क्यू नहीं मैं अब भी गेम में हूँ बॉस मैं खेलने आ रहा हूँ दरसल ये एक फूट डिलिवरी एप का प्रोमोशनल वीडियो है जिसे देखकर फैन्स सोच रहे है की रिशप पंथ वापस आएगे और आईपेल 2023 में खेलेगे लेकिन ऐसा नहीं है उनको अभी आराम के लिए कहा गया है क्रिकेट की टॉप खबर हर रोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए